नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक आपका ABHISHEK Tutorial पे स्वागत करता हूं। तो Question Out Series के तहत मैं आ गया हूं Chemistry की वीडियो लेकर और ये आपका पार्ट 8 है। पार्ट 7 तक पहले हो चुका है, नहीं देखे हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके देखिए। Playlist भी आपको मिल जाएगा, Playlist भी आपका बना हुआ है, वहाँ पे जाकर भी सभी subject देख सकते हैं। तो आज क्लास करने के बाद वो पुरानी वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं, ठीक है, तो आप देख लीजिएगा, ठीक है। छठ पूजा के टाइम आप लोग बहुत ज़्यादा बिजी थे, जिसके कारण क्लासेज आप नहीं कर पाए, लेकिन यहाँ क्लासेज कंटिन्यू हो रही थी। अभी तक जो लोग बोल रहे थे कि सर Question Out जो आप कह सकते ये क्वेश्चन बना नहीं है, तो आप लोग को पहले ही न्यूज़ दे दिया आज सुबह सुबह कि 30 नवंबर तक आप लोग का सभी केंद्र में सभी डिस्ट्रिक्ट लेवल पे क्वेश्चन पेपर पहुंच जाएगा और उत्तर पुस्तिका भी पहुंच जाएगी, ओ एम आर सीट पहुंच जाएगी। यानी सब कुछ आपको पता है कि प्रिंट वगैरह सब कुछ रेडी हो गया है और आप तक 30 नवंबर तक डिस्ट्रिक्ट वाइज ये पहुंच जाएगी। तो ये न्यूज़ मैं पहले ही दे चुका हूँ। तो आइए Question Out Series के तहत क्लासेस करते हैं। और आपको मैं बता दूँ कि 100% फिर से बता रहा हूँ, 100% आपको मेरे वीडियो से ही क्वेश्चंस मिलेंगे। और आप अगर याद करते हो तो 70 टू 80% लाने से आपको कोई नहीं रोक सकता है। 70 से अस्सी, अस्सी परसेंट मार्क्स तो आपको आएंगे ही आएंगे, चाहे आप कितनी भी महंगी कोचिंग कर रहे हो वहाँ आपको गारंटी नहीं देगा, लेकिन मेरी वीडियोस में गारंटी दी जा रही है कि 70 से 80% तो मेरे वीडियोस से ही आएंगे, चाहे कुछ भी हो जाए, जो बोल रहा हूँ वो होकर रहेगा। तो आइए क्लासेस शुरू कर लेते हैं। आप अपने दोस्तों को नहीं बता रहे हैं, क्या अपने दोस्तों से दुश्मनी है? क्योंकि बहुत कम लोग लाइव जुड़ रहे हैं। न्यूज़ की वीडियो सभी देखते हैं लेकिन पढ़ाई की वीडियो नहीं देखते हैं। तो यही बात है कि पास सभी नहीं करते, पास तो सभी कर जाते हैं लेकिन अच्छे मार्क्स कम ही के आते हैं, क्योंकि पढ़ते बहुत कम है, सच्चाई यही है। तो आज की क्लास हम लोग शुरू कर लेते हैं।
तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन ही वीवीआई है। जो लोग अभी तक लाइव नहीं जुड़े हो प्लीज़, जो लोग नहीं जुड़े हैं, अगर आपके दोस्त हैं, अगर सर्किल में हैं, तो उन्हें ज़रूर बता दें, क्योंकि मैं चाहता हूं कि हर एक मित्र को, हर एक दोस्तों को यहाँ पे अच्छे मार्क्स आएँ। नाइट्रोजन गैस उजला फास्फोरस की अपेक्षा कम क्रियाशील है, क्यों? ये आपको पहला वीवीआई क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका आंसर है, पहले English में भी देख लेंगे, Hindi में भी देख लेंगे। Nitrogen gas is less reactive than white phosphorus why. इसका आंसर है नाइट्रोजन गैस में नाइट्रोजन नाइट्रोजन के बीच जो है त्रिबंधन होता है, जबकि उजला फास्फोरस की बात की जाए तो जबकि उजला फास्फोरस पी फोर में, जबकि उजला फास्फोरस पी फोर में पी और पी परमाणु में एकल बंधन से जुटा होता है, ठीक है। यहाँ पे आपको ये जो डायग्राम है इसे आपको बना लेना है, ठीक है। नाइट्रोजन नाइट्रोजन में ट्रिपल बॉन्ड होता है और व्हाइट फास्फोरस में आपका यहाँ पे देख सकते हैं, चूंकि त्रिबंधन का बंधन विखंडन ऊर्जा बंधन से अधिक होता है, इसीलिए, इसीलिए एन टू जो है उजला फास्फोरस से कम क्रियाशील होता है, इसीलिए एन टू जो है उजला फास्फोरस से कम क्रियाशील होता है। English की बात करें तो there are triple bond between nitrogen atom in N two, ठीक है, while phosphorus, while phosphorus Atom in white phosphorus P4 is bond with single bond. यहाँ पे आपको इस तरह का डायग्राम बनाना है, ठीक है। नाइट्रोजन के बीच ट्रिपल बॉन्ड और फास्फोरस के बीच P4 है, तो 1 2 3 4 और इसके बीच कितना है, सिंगल बॉन्ड, ठीक है। इसीलिए ऐसा होता है, लास्ट में आपको यहाँ पे लिख देना है। Since bond dissociation energy of triple bond, since bond dissociation energy of triple bond in N2 is greater than single bond, is greater than single bond in P4, hence nitrogen gas is less reactive than white phosphorus. देखिए जो भी जिसका बॉन्ड ज़्यादा होगा, ठीक है, आपस में बंधन ज़्यादा होंगे, वो जो है वो कम रिएक्टिव होता है, और जिसका बॉन्ड कम होता है वो ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं, ज़्यादा क्रियाशील होते हैं। देखिए किसी के बीच अगर कोई चीज़ कस के बांधे हुए रखोगे तो वो दूसरे के पास जो है वो देर से जाएगा, है ना। कस के बांध के रखोगे दूसरे के पास देर से जाएगा, इसलिए वो लेस रिएक्टिव होता है। अगर उसी को हल्के से बांध के रखो तो दूसरे के पास जल्दी जल्दी चला जाएगा, इसलिए वो क्या होता है, ज़्यादा रिएक्टिव होता है, ठीक है। ज़्यादा बॉन्ड होगा तो लेस रिएक्टिव, कम बॉन्ड होगा तो हायर रिएक्टिव, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एच एफ एच सी एल से कमजोर अम्ल है, व्याख्या करें। एच एफ एच सी एल से कमजोर अम्ल है, व्याख्या करें। बहुत लोग बोलते हैं कौन सा क्वेश्चन सेकंड शिफ्ट का है, कौन सा क्वेश्चन फर्स्ट शिफ्ट का है, तो ये मुझे भी नहीं पता कौन सा क्वेश्चन किस शिफ्ट का है, ठीक है। H F is weaker acid than H C L, explain. H F का बंधन दूरी एच सी एल से छोटा होता है, एच एफ का बंधन दूरी एच सी एल से छोटा होता है, इसीलिए एच एफ एच सी एल से कमजोर अम्ल है, इसीलिए एच एफ जो है एच सी एल से क्या है, कमजोर अम्ल है। ये आपको लिख देना है, ठीक, English में भी लिख देंगे। Bond length of H F is shorter than H C L, hence H F is weaker acid than H C L, ठीक है, hence H F is weaker acid, ठीक है। जिसका बॉन्ड छोटा होगा वो वीकर एसिड हो जाएगा, समझ गए। यहाँ पे क्लियर आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है SO2 और Cl2 गैसों के विरंजक क्रिया में क्या अंतर है? What is difference between bleaching action of SO2 and Cl2 gas, ठीक है। तो इसको लिखेंगे, जल की उपस्थिति में, जल की उपस्थिति में SO2 गैस नवजात हाइड्रोजन प्रदान करता है। जल की उपस्थिति में SO2 गैस नवजात हाइड्रोजन प्रदान करता है, जो रंगहीन पदार्थ को, जो रंगहीन पदार्थ को अवकृत कर, जो रंगहीन पदार्थ को अवकृत कर रंगहीन कर देता है, जो अवकृत कर रंगहीन कर देता है तथा हवा के संपर्क में ऑक्सीकृत होकर, तथा हवा के संपर्क में ऑक्सीकृत होकर पुनः रंग प्राप्त कर लेता है, तथा हवा के संपर्क में ऑक्सीकृत होकर पुनः रंग प्राप्त कर लेता है। तो इसको लिख लेंगे S O two, two H two O, H two S O four plus two H. रंगहीन पदार्थ हाइड्रोजन से यहाँ पे रंगहीन। आगे लिखना है Cl2 gas की उपस्थिति में, Cl2 gas की उपस्थिति में नवजात ऑक्सीजन प्रदान करता है। Cl2 gas जल की उपस्थिति में नवजात ऑक्सीजन प्रदान करता है, जो रंगीन पदार्थ को ऑक्सीकृत, जो रंगीन पदार्थ को क्या करता है, ऑक्सीकृत कर अस्थायी रूप से रंगहीन कर देता है, अस्थायी रूप से रंगहीन कर देता है। Cl2 plus H two O two S C L plus O, इस तरह से लिख लेना है। English वाले लिखे SO2 gas in presence of water, SO2 gas in presence of water gives nascent hydrogen, nascent hydrogen, nascent hydrogen decolorized, nascent hydrogen क्या करता है, रंगहीन करता है। Nascent hydrogen decolorized the colored, the color subset once, the color subset once, that is bleaching action, that is bleaching action of SO2 is reducing action. Next लिख लेंगे यहाँ पे SO2 plus two H two O plus H two S O four plus two H, color plus H discolor, color plus H discolor। ठीक है, Hindi में गलती हो गया था, वहां पे रंगहीन प्लस एच लिख दिया था मैंने, वहां पे रंगीन होगा, रंगीन प्लस एच, ठीक है, रंगीन को डिसकलर करता है, फिर डिसकलर सब प्लस ऑक्सीजन की, फिर क्या हो जाएगा, वो कलर हो जाएगा। ठीक है, in contact of air, in contact of air bleach substance gets its original colour, gets its original colour, bleaching action of Cl2। इसलिए बोलते हैं जब मैं सॉल्यूशन दे रहा हूँ तो Hindi English दोनों ध्यान से देखना, कभी-कभी Hindi टाइपिंग में गलत हो जाता है। Bleaching action of Cl2 gas is an oxidizing action and permanent Cl2 plus H2O 2HCl, colour में ऑक्सीजन यहाँ से क्या हो गया, डिस्कलर। वहां पे फिर से बता देता हूँ आप लोग को।
डाउटनट बच्चों, आप किसी भी सवाल में अटक गए हो या आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा है, बस आपको इस क्वेश्चन का फोटो लेना है, क्वेश्चन को क्रॉप करना है, 5 सेकंड के अंदर अंदर उस क्वेश्चन का video solution मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, CBSE, Bihar, UP, Maharashtra, Rajasthan, MP किसी अन्य बोर्ड का हो, चाहे IIT-JEE NEET या क्लास 6 से 12वीं का सवाल हो, इन सब का जवाब डाउटनट ऐप पर या फिर कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, biology, math, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे आपको डाउटनट पर। साथ ही डाउटनट पर क्लास 9वीं से 12वीं के बच्चों के लिए चल रही है English और Hindi Medium में Live Classes, यानी आप पूरी पढ़ाई होगी डाउटनट ऐप पर। 3 करोड़ से ज़्यादा बच्चे डाउटनट ऐप पर पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप भी जाइए और डाउटनट ऐप को इंस्टॉल कीजिए।
यहाँ पे जो रंगहीन लिखा हुआ है उसे रंगीन कर लीजिएगा, रंगहीन क्या कर देता है, रंगहीन कर देता है। ठीक है, ठीक है, यहाँ पे आप लोग समझ गए होंगे, वही आपको करना था। रंगहीन को क्या करना था, यहाँ पे रंगीन कर लेना है, प्लस एच, और यहाँ पे रंगहीन नहीं रहने देना है। ठीक है, ये आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
और ये भी आपका वीवीआई क्वेश्चन है, ओ नाइट्रोफिनॉल एवं पी नाइट्रोफिनॉल को उसके मिश्रण से आप कैसे अलग करेंगे? ओ नाइट्रोफिनॉल एवं पी नाइट्रोफिनॉल को उसके मिश्रण से आप कैसे अलग करेंगे? How can you separate, how can you separate O nitrophenol and P nitrophenol from the mixture? How can you separate O nitrophenol and P nitrophenol from the mixture? तो इसका आंसर यहाँ पे लिखेंगे, पी नाइट्रोफिनॉल का क्वथनांक, पी नाइट्रोफिनॉल का क्वथनांक ओ नाइट्रोफिनॉल से अधिक है। पी नाइट्रोफिनॉल का क्वथनांक ओ नाइट्रोफिनॉल से अधिक है, क्योंकि, क्योंकि पी नाइट्रोफिनॉल में, क्योंकि पी नाइट्रोफिनॉल में अंतर आणविक हाइड्रोजन बंधन होता है, अंतर आणविक हाइड्रोजन बंधन होता है, <coughs> जबकि ओ नाइट्रोफिनॉल में अंतरा आणविक हाइड्रोजन बंधन होता है, जबकि ओ नाइट्रोफिनॉल में अंतरा आणविक हाइड्रोजन बंधन होता है। ठीक है, अतः इन दोनों के मिश्रण के, अतः इन दोनों के मिश्रण को आंशिक स्रावन विधि से अलग किया जाता है। अतः इन दोनों के मिश्रण को आंशिक स्रावन विधि से अलग किया जाता है। English में लिखेंगे, boiling point, point of P nitrophenol is greater, boiling point of P nitrophenol is greater than O nitrophenol due to intermolecular, due to intermolecular and due to intermolecular and intramolecular hydrogen bond respectively. Hence, O-nitrophenol and P-nitrophenol are separated, are separated by fractional distillation, fractional distillation process. Hence, O-nitrophenol and P-nitrophenol are separated by fractional distillation process. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और ये था आपका वीवीआई क्वेश्चन। नेक्स्ट है आपका, ये भी आपका वीवीआई है, निम्नलिखित युग्मों को एक निश्चित जांच विधि से अंतर करें। Distinguish the following pair of compounds by the proper test. ठीक है, पहला दिया गया है C H three C H two O H and C H three O H, ठीक है, और सेकंड है C H three C H O and C H three C C O C H three. ठीक है, तो ये आपका है। तो पहले Hindi में देख लेते हैं। यहाँ पे इथेनॉल आयोडोफॉर्म, ये क्या है, इथेनॉल आयोडोफॉर्म जांच दिखलाता है, इथेनॉल आयोडोफॉर्म जांच दिखलाता है, जबकि मिथेनॉल, जबकि मिथेनॉल नहीं दिखलाता है, जबकि मिथेनॉल नहीं दिखलाता है। नेक्स्ट है C H three C H O and C H three C O C H three. तो इथेनॉल टॉलेंस, इथेनॉल, इथेनॉल टॉलेंस जांच दिखलाता है, जबकि प्रोनेनॉल, ठीक है, प्रोनेनोन जांच नहीं दिखलाता है। ये लिख लेना है आपको। और आगे लिखेंगे English में, ethanol performs iodoform, ethanol performs iodoform test but C H three O H doesn't, C H three C O H doesn't. Ethanol C H three C H O perform Tollens reagent, perform Tollens reagent test but, but doesn't, but, but, but यहाँ पे लिख लेंगे but propanone, but propanone doesn't, propanone नहीं दिखलाता है, ठीक है। नेक्स्ट है निम्नलिखित प्रतिक्रियाओं को लिखिए। पहला है फ्राइडल क्राफ्ट अल्कोलेशन प्रतिक्रिया, write the following reaction, Friedel Crafts alkylation reaction. तो पहले इसका हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे बेंजीन को मिथाइल क्लोराइड के साथ, बेंजीन को मिथाइल क्लोराइड के साथ A L C L three की उपस्थिति में, A L C L three की उपस्थिति में गर्म करने पर टॉलिन प्राप्त होता है। फिर से सुनेंगे, मिथाइल बेंजीन को मिथाइल, मिथाइल क्लोराइड के साथ A L C L three की उपस्थिति में गर्म करने पर टॉलिन प्राप्त होता है, जिसका इक्वेशन आपको इस तरीके से लिख लेना है, ठीक है। बेंजीन C H three C L से अभिक्रिया किया A L C L three की उपस्थिति में, तो क्या मिला, टॉलिन मिल गया, ठीक है। फिर लिखेंगे, ये आपका Hindi हो गया, अब English में लेके चलेंगे इसी को। लिखेंगे benzene is heated with methyl chloride, जब बेंजीन की अभिक्रिया मिथाइल क्लोराइड से कराई जाती है in presence of A L C L three, किसकी उपस्थिति में, A L C L three की उपस्थिति में, तो क्या देता है, गिब्स टॉलिन, टॉलिन प्राप्त होता है। Benzene C H three C L L C L three की उपस्थिति में, in the presence of L C L three what we get, तो हमें क्या मिलेगा, तो हमें टॉलिन मिल जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट है आपका करवाइल एमीन प्रतिक्रिया, करवाइल एमीन प्रतिक्रिया, करवाइल एमीन रिएक्शन। तो इस क्वेश्चन का भी सॉल्यूशन देख लेते हैं दोनों मीडियम में। तो यहाँ से हम लोग देखेंगे एक डिग्री एमीन क्लोरोफॉर्म एवं अल्कोहलीय कोएच के मिश्रण को, एक डिग्री एमीन क्लोरोफॉर्म एवं अल्कोहलीय कोएच के मिश्रण को गर्म करने पे कार्बाइल एमीन, गर्म करने पे कार्बाइल एमीन का सड़े अंडे जैसा गंध प्राप्त होता है। गर्म करने पर कार्बाइल एमीन का सड़े अंडे जैसा गंध प्राप्त होता है। यहाँ से ये अभिक्रिया आपको लिख लेना है, R N H two C S C L three plus three K O H, यहाँ से कार्बाइल एमीन यहाँ पे आपको जैसे लिखा हुआ है उस तरीके से आप यहाँ पे लिख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका उसी को English में, when mixture of, when mixture of 1 degree amine chloroform and alcoholic OH is boiled and alcoholic OH is boiled, rotten egg, rotten egg.
Smell, rotten egg smell of carbyl amine is obtained, rotten egg smell of carbyl amine is obtained. ये आपको सॉल्यूशन, ये आपको अभिक्रिया रिएक्शन जो है वो आपको लिख लेनी है, ठीक है। तो ये थे आज के वीवीआई क्वेश्चंस के सीरीज, Question Out Series के तहत हम लोगों ने कुछ क्वेश्चंस देखे। यह आपका पार्ट 8 था। कल सुबह फिर मिलेंगे पार्ट 9 में, और जो क्लासेज Chemistry की कल सुबह होगी, बाकी क्लासेज का जो टाइमिंग है 10 बजे जो Hindi क्लास होती है वो भी होगी अपने टाइम पे, English से क्लास होती है सुबह शाम के 6:30 बजे, वो भी अपने टाइम से ही होगी। फिजिक्स क्लास है दोपहर 1 बजे, तो बिल्कुल ध्यान से सब टाइम अपना याद रखिएगा और अपने टाइम में लाइव जरूर आया कीजिएगा, भले ही यूट्यूब का नोटिफिकेशन आप तक जाए या ना जाए, ठीक है। हो सकता है 2 मिनट का आगे पीछे वीडियो की टाइमिंग हो सकती है, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि टाइम पे ही वीडियो देने के लिए। तो आप लोग उस टाइम में मेरे चैनल पे ABHISHEK Tutorial लिख कर आ जाना, आपको वीडियो मिल जाएगी। अगर यूट्यूब नोटिफिकेशन नहीं भेज रहा है तो आप लोग घंटी नहीं बजाए होगे शायद, इसीलिए नोटिफिकेशन आप लोग के पास नहीं जा रही होगी। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें।